हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। Welcome back to my YouTube channel meet and knitting classes. आज की इस वीडियो में हम यहाँ पे बहुत ही प्यारा सा THALPOSH बनाएंगे, जिसको बनाना बहुत ही आसान है। सबसे पहले हम यहाँ पे नोट लगाएंगे, दो फिंगर पे ऐसे घुमा के हम मैजिक नोट लगा लेंगे। ये देखिए ऐसे हम मैजिक नोट लगाएंगे यहाँ पे, फिर दो की चेन बना लेंगे और फिर यहाँ पे हम डबल क्रोशिया बना लेंगे। यहाँ पे 3 4 5 6 7, यहाँ पर धीरे धीरे हम नोट को ऐसे खींचते रहेंगे और अपने फंदे को बनाते रहेंगे। देखिए 8 9 और 10 11 12 13 और यहाँ पे फ्रेंड्स यहाँ 13 फंदे हमने बना के इसको लॉक कर दिया है। फिर हम दो की चेन बनाएंगे। अब सेकंड राउंड में फंदे को इंक्रीज़ करना, इसके लिए हमें यहाँ पे 1 double crochet 1 chain 1 double crochet 1 chain बनानी होगी। ये देखिए इस तरह हम ये राउंड भी कंप्लीट करेंगे। ये देखिए गाइस यहाँ पे ये राउंड हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम थर्ड राउंड बनाएंगे, उसमें दो की चेन बनाएंगे। बीच में हमें यहाँ पे दो दो फंदे बनाने हैं। देखिए एक बन गया है, दूसरा बन चुका है, थर्ड वाला हमें फंदे के ऊपर फंदा बना लेना है। इसी तरह गाइस ये राउंड भी हम कंप्लीट करेंगे। इसमें हमें चेन नहीं बनानी है, सिर्फ डबल क्रोशिया बनाना है। इसी तरह हम यहाँ पे जितना भी हमें पैटर्न चाहिए हम उसके अकॉर्डिंग बीच का बना सकते हैं, सिर्फ हमें डबल क्रोशिया ही बना लेना है। ये देखिए गाइस यहाँ पे हमने थाली के लिए रुमाल इतना बड़ा बना लिया है। बिल्कुल वही पैटर्न सेम हमने यूज़ किया है। इसी पैटर्न को यूज़ करके आप और भी बड़ा बना सकते हैं। अब यहाँ पे हम ग्रीन कलर लेंगे। ग्रीन कलर से सबसे पहले हम यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया बनाकर यहाँ पे नोट लगा देंगे। फिर हम धागे को थोड़ा पीछे खींचेंगे और एक सिंगल क्रोशिया यहाँ पे हम बना लेंगे। फिर हमें यहाँ पे चेन बनानी होगी, 1 2 3 4 5 और यहाँ पे हम बनाएंगे 7 की चेन बनाने के बाद एक सिंगल crochet बनाएंगे और अब हाफ डबल crochet, ये देखिए तीनों का एक बना देंगे। धागे को आगे करेंगे और इस तरह तीनों का फिर से एक बना देंगे। ये हमारा हाफ डबल crochet है। दो हमने हाफ डबल crochet बनाए, अब डबल crochet बनाएंगे और एक हमने डबल crochet बनाया है, एक और हम यहाँ पे डबल crochet बनाएंगे। ये देखिए दो हाफ डबल crochet है, दो डबल crochet है और यहाँ पे ये हम बनाएंगे हाफ डबल crochet. देखिए यहाँ से लेंगे हम, तीनों का एक बना देंगे और यहाँ पे नेक्स्ट वाले पे हम बना देंगे सिंगल crochet. देखिए हमारे एक पत्ती रेडी हो चुकी है। नेक्स्ट वाले में फिर से एक सिंगल crochet बनाएंगे। फिर से हम यहाँ पे चेन बना लेंगे। 1 2 3 4 5 6, 6 की हमने चेन बना ली है। अब यहाँ पे सिर्फ हमें सिंगल crochet लास्ट नीचे तक बना लेना है। देखिए यहाँ लास्ट तक हम सिंगल crochet बनाएंगे। एक सिंगल crochet हम यहाँ पे लास्ट में बना लेंगे और इसे यहाँ पे गाइस हम लॉक करेंगे। फिर अगले में एक सिंगल crochet और बना लेंगे। ये देखिए इस तरह हम यहाँ पे बनाएंगे और ऐसी सेम पत्ती ऐसी एक और इधर बना लेंगे। यहाँ पर देखिए हमने 3 यहाँ पे बना लिए हैं, एक हमने फंदे बढ़ाए वाली करी है और एक सिंगल crochet से। अब यहाँ पे हम चेन बनाएंगे 3 4 5 6 7 की हमने चेन बनाई है और यहाँ पे 6 फंदे हम छोड़कर एक सिंगल crochet बनाएंगे। फिर से गाइस हमें ये पहले वाली पत्तियाँ बनानी होंगी। यहाँ पे हम 7 के चेन बनाएंगे, 5 6 7 और अब यहाँ पे देखिए इसको यहाँ पे हम लॉक कर देंगे। ये देखिए गाइस इसको हम यहाँ पे एक सिंगल crochet बना लेंगे। अब I hope कि आप सबको अच्छे से दिख रहा है। फिर यहाँ पे एक सिंगल crochet बनाकर अब हम हाफ डबल crochet बनाएंगे।
1 और 2, दो बार हमने हाफ डबल क्रोशिया और 2 बार हम डबल क्रोशिया बना लेंगे। यहाँ पे लास्ट में हम हाफ डबल क्रोशिया बना के और इस लाइन को कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इस तरह हमारे ये पत्ती दो जुड़ जाएंगे आपस में। फिर से हमें सीधी लाइन बनानी है। यहाँ पे हम चेन बना लेंगे, 7 की चेन बनाएंगे और फिर हम यहाँ पे इसको सिंगल क्रोशिया बनाएंगे लास्ट तक। एक सिंगल crochet, 2 हो चुके हैं, 3, 4, 5, 6 और इसको हम यहाँ पे लॉक कर देंगे। फिर से एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। सेम पहले की तरह हम पत्ती बना लेंगे। पहले हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, 2 हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे और 2 डबल क्रोशिया और लास्ट में इसे हम यहाँ पे हाफ डबल क्रोशिया बना के लॉक कर देंगे। इस तरह फ्रेंड्स हमें ये पूरा राउंड कंप्लीट कर लेना है। सेम यही पैटर्न हमें यूज़ करना है। फिर से हम यहाँ पे 6 की चेन बनाएंगे और एक यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। फिर से यहाँ पे हम पत्तियाँ बनाएंगे, सेम पहले की तरह हम यहाँ पे करते रहेंगे। ये देखिए गाइस हमारा ग्रीन कलर से पत्तियाँ रेडी हो चुकी हैं। ये सही है और भी बहुत ही खूबसूरत हमारा THALPOSH लग रहा है। अब उसके बाद में हम यहाँ पे पिंक कलर से अपने फूल बनाएंगे, जो बनाना बहुत ही आसान है, इसको चुटकियों में बनाया जा सकता है। सबसे पहले हम यहाँ पे पिंक कलर से नोट लगाएंगे। उसके बाद में हमें 2 की चेन बनाएंगे। 2 की चेन बनाने के बाद हमें यहाँ पे देखिए गाइस कि फंदे बनाने हैं आधे आधे। देखिए ऐसे आधे आधे 2 फंदे बना लेंगे और फिर इन तीनों फंदों का हम एक फंदा बना लेंगे। देखिए 3 फंदे का एक फंदा बनाएंगे। फिर से हम 2 की चेन बनाएंगे और यहीं पे हमें 3 फंदे और बना के इस तरह ही आधे आधे फंदे बनाएंगे और उन तीनों का भी एक बना लेंगे। ये देखिए इस तरह हम यहाँ पे इनको एक एक बारी बाहर निकाल लेंगे और अब तीनों का हम एक बना देंगे। फिर से 2 की चेन बनाएंगे। सेम इस तरह ही करना है हमें, 3 बार आधे आधे फंदे लेंगे और फिर इन तीनों का हम एक बार एक फंदा बना देंगे।
इस तरह गाइस हमें यहाँ पे 4 बार कर लेना है, 3 3 का एक बनाकर। ये हमने 3 बार कर लिया है, एक बार और ऐसे करेंगे। 3 फंदे ऐसे ही लेंगे, 2 की चेन बना लेंगे और तीनों का फंदों का हम एक फंदा बना देंगे। ये देखिए इस तरह 3 फंदों का हम एक फंदा बना देंगे। फिर हम यहाँ पे चेन बनाएंगे, 1 2 3 4 5 और 6, 6 फंदे बना के यहाँ बीच में हम एक सिंगल क्रोशिया बना देंगे। फिर से 6 की चेन बनाएंगे और यहाँ पे हमें 3 3 के गाइस सेम पहले की तरह 4 बार फंदे बना लेने हैं। और इस तरह हम ये पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे लास्ट तक। सेम इस तरह ही हम ये राउंड कंप्लीट कर लेना है। ये देखिएगा हमने पिंक कलर से ये राउंड कंप्लीट कर लिया है। अब हमारा यहाँ पे लास्ट राउंड रह चुका है। बहुत ही इजी है, उसको भी बहुत जल्दी से बनाया जा सकता है। यहाँ देखिए जो हमने यहाँ पे बीच में हमें सिंगल क्रोशिया बना लेंगे यहाँ तक। फिर यहाँ पे हमें पहले 2 की चेन बनानी है, फिर हमें यहाँ पे 3 फंदे बना लेंगे। देखिए 2 हो गए, 3 4, इस तरह यहाँ पे देखिए 4 हमारे यहाँ पे हो गए फंदे। फिर 2 की चेन बनाएंगे और यहीं देखिए बीच में ही इसको हम यहाँ पे लॉक कर देंगे। फिर सेम अगले वाले में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और ऐसे 2 की चेन बना लेंगे और 2 हमें फंदे बना लेने हैं। टोटल 3 हो चुके हैं। 4, ये 4 हमने यहाँ पे फंदे बना लिए हैं और 5 में हमें चेन बना के इसको यहीं पे लॉक कर देंगे। फिर अगले वाले में जाएंगे, उसमें सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। यहाँ पर भी सेम ऐसे ही करेंगे, पहले 2 की चेन बनाएंगे, फिर यहाँ पे टोटल इस तरह 4 फंदे बना लेंगे।
4 फंदे बना के और 2 की चेन बनाएंगे, इसको हम यहीं पे लॉक कर देंगे। इसी के साथ ही हमारा लास्ट राउंड है। अब यहाँ पे हम सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए मैं आप सबको दिखाती हूँ अच्छे से, बहुत ही प्यारे प्यारी पत्तियाँ हैं। और यहाँ पे हम 6 सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। 3 4 5 6, 6 अगले वाले में बनाएंगे, दोनों साइड 6 6।